नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मा रोक्स के यूटूब इज्योगे इस नहीं जैनल में आज क्योडू लेक्चर में हम कुछ ऐसा हेल्फ प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बार में बात करेंगे जैसे कि जब आप टॉयलेट करने जाते है तो उस दौरान या फिर टॉयलेट करने के बाद वहाँ से खून आता है ब्लेडिंग होती है दूसरा एक प्रॉब्लेम हम देखे तो उठने बैटने में काफी ज़्यदा मुस्किल आती है उस दौरान आपको तो यह जो सभी सिम्टम से वह इंडिकेट करते है कि पाइल्स की बीमारी हो सकती है तो उसका जरूर से एक निदान करना जरूरी है और प्रॉपर इसके बारे में इलाज जरूरी है तो सीखते हैं डिटेल में और यह सभी टॉपिक्स को कवर करते हैं आज की लेक्चर में औ और दूसरा बादी बवासिर होता है और बवासिर के सरुवा तब होती है जब गुदा और मला से एक सेतर की नसे में सुजन देखने को मिलती है वो फूल जाती है तो यहाँ पे जो हम डायग्राम में देखे तो यहाँ पे जो वेन साब देख रहे हैं जो एनस रिजन की तो व वहाँ पे दो type के हीमेरोईड बनते हैं, एक internal बनते हैं और एक external बनते हैं और एक काफी painful condition है, ये piles के कि जिसके अंदर bleeding भी होती है, दर्द भी होती है, जलन वगेरा भी होता है और patient को जो ही वो etching भी होती है, especially एनस और rectum के portion में, तो मैंने जैसे अब आपको समझाया कि यहापे जो अंदर की ओर होता है जिसको हम internal hemorrhoid कहते हैं और जो बाहर की side होता है उसको हम external hemorrhoids कहते हैं तो ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है तो अब हमारी जो book है decision treatment उसको आप जरूर से purchase कर सकते है तो ये book में आपको सीखने को मिलेगा अलग-अलग बीमारियों के बारे में उनके उपचार के बारे में नीदान कैसे होता है कौन सी दवा ये उसमें prescribe की जाती है तो affordable price में भी आपको ये book मिल जाएगी तो order करने के लिए ये वाली number पे आप जरूर से WhatsApp करें और उसकी sample copy भी आप चेक कर सकते हैं तो बात है topic प्योर समझते हैं piles के बारे में कुछ और reason तो कुछ ऐसे उसके मुख्य कारण जो देखे तो अगर आप deep fried और processed food खाते हैं अमलब की मैंने में एकाद दो बार खाते तो वो ठीक है बड़ रेगुलर आप उस तरह का खाना खाते हैं तो आगे जाके आपको ये बीमारी जो हो सकती है फिर लंबे समय तक curbs रहता है तो curbs के करण क्या होता है कि जो stool काफी hard हो जाता है तो hard stool के करण जो rectal का portion है NS का portion है वहाँ पे काफी ज़्यादा pressure भी पड़ता है और वहाँ के जो muscles होते है veins होते है वो damage होने लगती है और उसके करण वहाँ पे सूजन आ जाती है तो ये एक reason बनता है अगर किसे को gas रहता है लंबे समय तक तो भी उसके करण ये problem हो सकती है पाचन संबंदी समझ से मेंलब कि आप जो भी कुछ खाना खाते है वो अच्छे से digest नहीं होता उसके करण gas हो जाता है constipation हो जाता है तो आगे जाके ये problem हो सकते कई बार एक genetic factor भी बनता है कि अगर परिवार में किसे को piles है तो आपको भी आगे जाके ये problem होने का एक risk रहता है कुछ और reasons हम देखे तो chronic constipation के लंबे समय तक constipation रहना chronic diarrhea मलब के लंबे समय तक diarrhea रहते है आप काफी heavy weights जो है वो lift करते है मलब कि काफी ज़्यादा वजन जो है वो आप carry करते है एक साथ तो भी ये problem हो सकती है pregnancy के दुरण ये एक symptom बनता है कोई obesity का patient है किसे का weight काफी ज़्यादा है या फिर आप ऐसा diet लेटे कि जिसके अंदर fiber कम है कम fiber वाला खाना खाओगे तो क्या होगा constipation होगा और constipation लंबे समित रखेगा तो आगे जाके piles की समस्या हो सकती है फिर straining जैसा फिल करते हैं जब आप stool पास करते हैं जो stool होता है वो काफी ज़्यादा जब hard हो जाता है तो उसको बाहर निकालने में काफी ज़्यादा दिक्कत आती है जो straining होता है वाके जो muscles खिचते हैं तो वो area damage होता है और उसके करण piles का problem हो सकता है तो symptoms हम देखे तो जैसे अभी हमने बात की कि जब आप toilet करने जाते तो दोरान यार उसके बाद bleeding होती है फिर mucos आता है इचिंग होती है वहाँ पे खुजली जैसा आप feel करते है pain होता है जलन होते है तो यह सब उसके symptoms बनते हैं फिर जैसे अभी मैंने आपको समझाया यह सब symptoms जो है वो वहाँ पे देखने को मिलते है piles की बिमारी के अंदर अब सबसे important जो समझना है कि उसका निदान कैसे होगा diagnosis कैसे हो सकता है तो सबसे पहले जरूरी है physical examination की जो आपके doctor है, healthcare provider है वो अच्छे से patient को check करते हैं और physically check करके वहाँ पे check देखते हैं कि किस तरह की condition produce हुई है कई बार वहाँ पे finger touch करके भी वो चेक करते हैं कि किस तरह का वहाँ पे condition produce हुई है second हम देखे तो blood test जरूरी है यहाँ पे कि कोई infection वगेरा हुआ है या नहीं वो check करने के लिए blood test जरूरी है फिर अगर लंबे समय ते constipation रहता है और gas भी रहती है या फिर कुछ intestine में कुछ problem से तो वो check करने के लिए sigmaidoscopy का एक option बन दे तो उससे exact reason पर चलता है कि आपके जो intestine से वहाँ पे कुछ problem और उसके करन यह दिक्कत आ रही है तो वो एक check हो जाएगा अब बात करते हैं treatment के बारे में तो treatment में ऐसा है कि लगाने वाली creams आती है कि वहाँ पे आप externally वो creams लगाते है gel लगाते है ointment वगरा लगाते है वो एक option बनता है कि जो directly वो area में लगाना है और दूसरा orally tablets ली जाती है कि जिससे बीमारी जो है वो अंदर से ठीक होती है और बाहर से भी ठीक करने के लिए gel की options बनते है तो सबसे पहले tablet की हम बात करें यहाँ पे तो tablet है यहाँ पे pylium करके एक product है कि जिसके अंदर pro anthocyanidine and vitamin C है तो यह tablet patient दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार ले सकता है उसको इस तरह से prescribe की जाती है second हम देखे तो pylium की suppositories भी available है hemiroidal suppositories जिसका नाम है mmc pharmaceuticals उसको manufacture करते है और एक strip में आपको 5 suppositories मिल जाती है तो रात को या फिर दिन में एक suppository वो एरिया में जो है वो insert करने रहती है तीसरा यहाँ पे option है pylium की gel का की जैसे मैंने आपको बताया था की जो cream बाहरी हिस्से में लगाई जाती है और tablet वगेरा आप खाते की जैसे बीमारी अंदर से भी ठीक होती है और बाहर से भी ठीक होती है तो pylium की जो cream है वो patient दिन में दो या तीन बार वहाँ पे लगा सकता है कि जिसके अंदर ट्रॉक्से रूटीन होता है calcium dobes silent होता है zinc रहता है phenylephrine रहता है lignocan रहता है और hydrocortis होन रहता है मनलब कि ऐसे combination ingredients से कि वहाँ पे healing का भी काम करते है pain sensations कम करते है जलन कम करते है और piles की बीमारी बवासिर की बीमारी को ठीक करने में आपको काफी ज़्यादा मदद करते है अगर ये से ठीक नहीं होता तो आपके पास एक और option रहता है कि mankind की ये product है pilar root करके तो ये भी patient जो है वो use कर सकता है कि जिसका dose रहता है खास कर दिन में दो या तीन बार आप अप्लाई कर सकते है पांच वो option हम देखे तो एनोवर्ट का है एनोवर्ट जो है वो anti-hemeroidal cream है bacalomethazone उसके अंदर साथ में रहता है और ये भी same dose में लगाई जाती है दो या तीन बार अप्लाई कर सकता है छटा option है Sanofi के काफे बेस्ट प्रोड़क्ट है कि जिसके अंदर bacalomethazone है कि जो एक steroid है phenylephrine है and lignocanival एक anti-stemain आ जाता है steroid भी आ जाता है और local anesthetics भी आ जाता है कि जो pain कम करेगा surgeon कम करेगा और eating वगेरा होती है patient को तो वो भी कम हो जाती है यहाँ पर खास लिखा है for external use ओने तो सिर्फ बाहरी हिस्से में उसको लगाना रहता है तो यहाँ पर मैं फिर से आपको बताना चाहूंगा कि ऐसे ही आपको अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है उनका निदान कैसे होता है उपचार कैसे होता है तो यह सबी डिटेल में दिया है यह वाली बुक के अंदर decision treatment बीमारिया और उनका उपचार तो यह बुक को order करने के लिए आप यह वाले नमबर पे WhatsApp कर सकते हैं अब समझते हैं आगे topic पर वापस आते हैं तो pilex fault करके यहाँ पर हमारे पास एक tablet का option बनता है कि दो tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार patient ले सकता है आठ पा option बनता है pilex का तो यह pilex fault है और यह simple pilex है तो दोनों में से कोई भी patient जो वो select कर सकता है नाइन्थ option हम देखे तो pilex fault के जो gel भी available है जो cream की बात कर रहे है ointments के हम बात कर रहे है तो उसके साथ ही एक applicator आता है यह applicator को use करके patient जो वो दिन में दो या तीन बार वहाँ पर लगा सकता है और दस वो option है hudensa करके जो tube आती है वो भी आप वहाँ पर लगा सकते है कि जिसके अंदर thymol रहता है menthol रहता है, lignocan रहता है तो यह भी काफ़ी effective साबित होता है इले उन्थ option हम देखे homeopathic medicine का है तो जो anal facer है वहाँ पर जो sujan आ चुकी है, piles की समझ से तो उसको ठीक करने के लिए fp ointment करके यह product है तो वो भी काफ़ी effective साबित होता है और fp के tabs भी available है, तो अगर आप homeopathy के साथ जाने चाहते हैं तो यह भी एक option अच्छा रहेगा कि यह tablet use करता है patient और यह जो tablet से वो use करता है कि एक tablet दिन में एक बार या दो बार लेना और साथ उसाथ अंदर से ठीक करने के लिए और बाहर से ठीक करने के लिए ointment and tablet का option यहाँ पर बन जाता है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पर क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी आप जरूर से देख कर सकते दे वहाँ पर भी आप डिटेल में सिख सकते है बीमारियों के बारे में और उनके उपचार के बारे में So good luck and all the best